हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल kavindrabhaiya. तो आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः का हिंदी अक्षरा यूपी बोर्ड का पाठ दो। इसमें पाठ का नाम है apna sthan swayambanaaiye. इसका हम प्रश्न उत्तर देखेंगे। तो चलिए अभ्यास प्रश्न की ओर चलते हैं। तो इसमें हमारा पहला प्रश्न कह रहा है, ईमानदारी से कार्य करने का क्या तात्पर्य है? आपको कैसे पता चलता है कि आपके द्वारा कार्य ईमानदारी से किए गए? ईमानदारी पूर्वक कार्य करने के क्या क्या लाभ है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, ईमानदारी से कार्य करने का तात्पर्य यह है कि मुझे जो भी कार्य करने को मिले उसे हम बिना किसी लोभ लालच के पूरा करें। ईमानदारी से कार्य करने से आदमी की चारों ओर प्रशंसा होती है। ईमानदारी से काम करने के अनेक लाभ हैं, जैसे आदमी की विश्वसनीयता बढ़ जाती है, लोग बड़े बड़े काम देने लगते हैं और जीवन में तरक्की के खूब अवसर मिलते हैं। साथ ही प्रतिष्ठा में भी वृद्धि होती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, दो नंबर। इसमें कह रहा है, राजा के सात मंत्री नशे में पाए गए, नशे के क्या क्या दुष्परिणाम होते हैं, अपने विचार लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, नशा करना एक बुरी बात है, इससे लाभ कुछ नहीं होता, सिर्फ नुकसान ही होता है। नशा करने वाला व्यक्ति कोई भी काम ठीक से नहीं कर पाता, उस पर कोई भरोसा भी नहीं करता, वह अपने परिवार का ठीक से ध्यान भी नहीं रखता। नशा करने वाले व्यक्तियों को समाज में मान सम्मान भी नहीं मिलता और पैसे एवं स्वास्थ्य का नुकसान भी होता है। आगे देखिए, हमारा कहानी से दिया है, जो पहला प्रश्न नंबर कह रहा है हमारा, किसने किससे कहा? तो इसका उत्तर हो जाएगा, दिया है इसमें, मुझे अपने लिए एक आदमी की ज़रूरत है। ये किसने कहा था? तो राजा ने कहा था। और किससे कहा था? तो मंत्री से कहा था। चलिए अगला देखते हैं, मैंने इसे हजारों में से छाटा है और बढ़िया नौकरी से छुड़ाकर लाया हूँ। तो ये मंत्री ने कहा था और किससे कहा था? तो राजा से कहा था। चलिए अगला देखते हैं, मुझे अपने राजा की सेवा करने का मौका मिलेगा। ये युवक ने कहा था और किससे कहा था? तो मंत्री से कहा था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, इससे अफसरों में ढील और बेईमानी पैदा होगी। ये वित्त मंत्री ने कहा था और किससे कहा था? तो राजा से कहा था।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दो नंबर। इसमें कह रहा है युवक ने कीमती सामान क्यों बेच दिया? तो इसका उत्तर हो जाएगा दफ्तर का फर्नीचर आदि सामान खरीदने के लिए युवक ने कीमती सामान बेच दिया। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं तीन नंबर। इसमें कह रहा है हुजूर पैसा तो मैं भी डाल सकता था, पर यदि पैसा कम है और इसके लिए पूछताछ न हुई तो इससे अफसरों में बेईमानी और ढील पैदा होगी। वित्त मंत्री ने ऐसा क्यों कहा? तो इसका उत्तर हो जाएगा वित्त मंत्री ईमानदार प्रवृत्ति का व्यक्ति है, उसे एक पैसे की भी बेईमानी पसंद नहीं है। वह खुद जैसा ईमानदार है वैसा ही सबसे उम्मीद करता है और वह चाहता है कि राज्य के सभी कर्मचारी पूरी ईमानदारी से अपना कार्य करें, इसलिए वित्त मंत्री ने ऐसा कहा होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं चार नंबर। इसमें कह रहा है राजा ने युवक को प्रधानमंत्री क्यों बनाया? तो इसका उत्तर हो जाएगा राजा ने युवक की ईमानदारी और काम के प्रति लगन से प्रभावित होकर उसे प्रधानमंत्री बनाया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं पाँच नंबर। इसमें कह रहा है कहानी में किस बात ने आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित किया और क्यों किया? तो इसका उत्तर हो जाएगा मुझे कहानी में युवक की ईमानदारी, काम के प्रति उसका लगन तथा उत्साह आदि ने मुझे बहुत प्रभावित किया। वह अपने इन्हीं गुणों के कारण एक मामूली चपरासी से पहले वित्त मंत्री और फिर प्रधानमंत्री बना। तो चलिए अगला देखते हैं। अगला दिया हमारा भाषा की बात। तो इसमें हमारा पहला प्रश्न है, कह रहा है इसमें निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची लिखिए। तो इसमें हमारा शब्द दिया है राजा, रात, सोना, दिन, खुश, निगाह। इसमें हमारा इसका पर्यायवाची शब्द लिखना है। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा राजा का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा नरेश, रात का निशा, सोना का स्वर्ण, दिन का दिवस, खुश का प्रसन्न, निगाह का दृष्टि। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दो नंबर। इसमें कह रहा है निम्नलिखित शब्दों के विलोम लिखिए। विलोम यानी कि उल्टा, यानी कि उन्नति दिया है तो इसका विलोम हो जाएगा अवनति, कृतज्ञ दिया है तो इसका हो जाएगा कृतध कृतघ्न हो जाएगा। अगला देखिए बेईमान दिया है तो इसका हो जाएगा ईमानदार। अगला दिया है अमीर, अमीर का हो जाएगा गरीब, अच्छा का बुरा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं तीन नंबर। इसमें कह रहा है निम्नलिखित पंक्तियों में उचित विराम चिन्हों का प्रयोग कीजिए। तो देखिए हमने यहाँ पर प्रयोग करके दिखाया है आपको। दिया है पे, पेन, पेंसिल और रबर लिखने के साधन हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा कुछ भी विराम चिन्ह उचित विराम चिन्ह नहीं लगा है, तो हमने यहाँ पर आपको लगा कर दिखाया है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
चार नंबर, जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं उन्हें अनेकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे हार गले में पहने जाने वाली माला, हार यानी कि हार एक होता है पराजय। अगला देखते हैं, इसी तरह कहा है हमारा दिए गए अनेकार्थी शब्दों के अर्थ लिखकर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो देखिए दिया हमारा कर, मन, सोना, पत्र, ये हमारा शब्द दिया है, इसका हमें अर्थ लिखकर उनका वाक्य प्रयोग करना है। तो चलिए हम देखते हैं। तो कर दिया था जो हमारा, कर का हम लिख सकते हैं टैक्स, वह अपना आयकर समय से जमा करता है। और कर से हो सकता है सड़, हाथी का कर लंबा होता है। चलिए अगला देखते हैं, मन, मन, मन हो जाता है हृदय, वह मन का बुरा नहीं है। और एक मन होता है तोल की एक इकाई, उसने मुझे एक मन गेहूं दिया। चलिए अगला देखते हैं, सोना। सोना एक क्रिया होता है, राहुल को सोने में बहुत आनंद आता है। और सोना एक धातु भी है, सोने के जेवर महिलाओं को बहुत पसंद होते हैं। चलिए अगला देखते हैं, इसमें कह रहा है पत्र। पत्र यानी कि पत्ता भी होता है। पतझड़ के बाद बसंत में सभी पेड़ों पर नए पत्र लगते हैं। ये हमारा वाक्य प्रयोग हमने क्या किया है यहाँ पर। और पत्र मतलब चिट्ठी भी होता है, मुझे तुम्हारा पत्र मिला। चलिए अगला देखते हैं, पाँच नंबर कह रहा है संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। निम्नलिखित पंक्तियों में आए हुए विशेषणों को रेखांकित कीजिए। देखिए हमने यहाँ पर लिख दिया है, जितने हमारे विशेषण आए हैं यहाँ पर लिख लिया तो इसका उत्तर हो जाएगा। बढ़िया नौकरी से छुड़ाकर लाया हूँ। और हमने लिखा है दफ्तर सचमुच शाही दफ्तर हो गया है। और ग में लिख दिया है उन्होंने तेज आवाज़ में पूछा, ये हमारा विशेषण है। और घ में लिख दिया है उसने राजा को रद्दी लिफाफों की कहानी सुनाई। और अंग में दिया है सभी मंत्री महल के एक बड़े से कमरे में आ गए। और आगे दिया है सभी मंत्री बहुत लज्जित हुए। देखिए इसमें हमारा जो दिया था प्रश्न पाँच तक दिया था, इसमें हमारा हमने आपको सारा प्रश्न उत्तर आपको बता दिया। इसमें जो हमारा जितना प्रश्न उत्तर था हमने आपको बता दिया। तो हम इसका अगला वीडियो जो हमारा पार्ट तीन है बहुत जल्द लेकर आएंगे। धन्यवाद दोस्तों।